हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel exchange 22 prediction में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं India vs Australia के मध्य जो फोर्थ टी ट्वेंटी गेम खेले जाने वाला है, उसकी हम लोग जो Exchange22 एप्लीकेशन Prediction के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। बस अब जो है वो पी के एल स्टार्ट हो रहा है, प्रो कबड्डी लीग स्टार्ट हो रही है और उसका आज इवनिंग में आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है ना। लीडर बोर्ड से रिलेटेड या उसका जो पॉइंट सिस्टम है और कैसे हमें इन्वेस्टमेंट करना है, उससे रिलेटेड आपको एक अच्छा सा वीडियो मिल जाएगा। तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके जो आप लोग जो है वो प्रेस कर लेना। एंड दोस्तों, एक मोस्ट जो क्वेश्चन वीडियो है ना, वो अभी आने वाला है। स्पेशली जो लोगों का एक डाउट रहता है कि टीडीएस और जीएसटी जो होता है ना, उसमें लोगों को डिफरेंस अभी तक मतलब कुछ यूज़र्स को समझ में नहीं है कि ये क्या कुछ है। तो मैं पूरा सिनेरियो आपको स्पेशली Exchange22 से रिलेटेड आपको मैं ये वीडियो बना के समझा दूंगा, तो थोड़ा सा उसका भी वेट कर लो। बाकी आज इवनिंग में आपको प्रो कबड्डी लीग वाला वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं वीडियो में। Exchange22 एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने जो है ना कमेंट पिन करके रखा हुआ, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। देखो, अब लिंक से अगर आप डाउनलोड करते हो, रेफर कोड का यूज़ करते हो ना, जिसमें अगर रेफर कोड ऑटोमेटिक फिल हो 𝑒xᴄʜᴇ22 एक्सपर्ट, तो आपके लिए क्या फ़ायदा होगा। देखो, आपको जो है वो सबसे पहले तो आप जैसे अपना के वाई सी पूरा कर लोगे तो आपको सौ रुपये मिलेगा, वो भी डिपॉजिट में, जो कि आप हंड्रेड परसेंट यूज़ कर पाओगे। फर्स्ट डिपॉजिट अगर आप एक हज़ार रुपये का करते हो तो दो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा डिपॉजिट सेक्शन में मिलेगा। टोटल तीन सौ रुपये डिपॉजिट में खेलने के लिए, पाँच सौ रुपये का आपको बोनस मिल जाएगा। तो आठ सौ रुपये तक आप ग्रेब कर सकते हो इस एप्लीकेशन में। और इस एप्लीकेशन में आपका जीएसटी नहीं लगता है, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। तो अब इंडिया ऑस्ट्रेलिया की अगर बात करें, लास्ट मैच बहुत ज़्यादा शानदार था। देखो, इंडिया अभी तीनों टी ट्वेंटी के अंदर स्पेशली हमारे यंगस्टर ने प्रूव कर दिया कि वो अभी टी ट्वेंटी के लिए पूरे एकदम मैच्योर है, स्पेशली टी ट्वेंटी के लिए, है ना, जो कि बीस और शॉर्ट फॉर्मेट गेम अगर जिसको हम बोलते हैं, तीनों गेम के अंदर 200 प्लस रन उन्होंने किए हैं और दो में ऑस्ट्रेलिया हार भी गया था। कल वो चेज हो गया था। देखो, प्रसिद्ध कृष्णा पूरी सीरीज के अंदर फ्लॉप रहे थे और अब तो दीपक चाहर की भी वापसी हो गई, तो प्रसिद्ध कृष्णा शायद बाहर होंगे टीम से। उसके बाद अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की तरफ भी बहुत सारे चेंजेस देखने को हमें मिल सकते हैं, जैसे कि मैक्सवेल वगैरह का ना खेलना, ये बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिल सकते हैं। तो थोड़ा सा हम ये बोल सकते हैं कि आज थोड़ा सा इंडिया का पलड़ा भारी रहेगा, तो होपफुली इंडिया जो है वो तीन एक कर दे आज और सीरीज़ पे जो है वो अपना जो सीरीज़ को विन कर ले। इंडिया की तरफ से अगर बात करें, जैसे कि लास्ट टाइम ईशान किशन को हमने सेल के लिए सजेस्ट किया था और वैसा ही हुआ, छः बॉल में जीरो रन बना के आउट हो गए थे।
और जायसवाल भी देखो लास्ट गेम में कुछ अच्छा नहीं कर पाया बट एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये बंदा लगभग लगभग परफॉर्मेंस देता है टी ट्वेंटीज़ के अंदर स्पेशली क्योंकि अग्रेसिव माइंड से खेलता है और जो बंदा आते ही अग्रेसिव माइंड से मतलब दो तीन शॉट अच्छे लगा देता है तो उसका कॉन्फिडेंस जो है वो पिक पे चला जाता है, फिर वो एक अच्छी इनिंग बिल्ड कर जाता है। और ये यशस्वी जायसवाल ऐसे हैं जो कि तीस चालीस रन की इनिंग खेल जाते हैं मतलब एक्सचेंज के अकॉर्डिंग पचास पचपन पॉइंट ईजिली ये कर जाते हैं एन एवरेज तो जायसवाल को मैं होल्ड के लिए भी सजेस्ट करूँगा और लास्ट टाइम तो प्रीमियम मल्टीबैगर के लिए मैंने सजेस्ट किया था, जब इन्होंने एक बड़ी इनिंग खेली थी। ठीक है ना, यशस्वी जायसवाल बाय और होल्ड के लिए मेरे को बढ़िया लग रहा है, बाय में थोड़ा सा लेस रख लेना इनको। मैथ्यू शॉर्ट पे मैं अगेन आपको बाय के लिए ही सजेस्ट करूँगा मैथ्यू शॉर्ट को। ठीक है ना, कभी भी बॉलिंग में देखो 20 प्लस ये दो मैच बचे हैं उसमें एक मैच में अच्छा परफॉर्मेंस फॉर श्योर करने वाले हैं। सो इन पे थोड़ा सा फोकस रखना, मैथ्यू शॉर्ट पे अच्छी इनिंग भी आ सकती है, प्लस एक जो मैं विकेट वाला बोल रहा हूँ ना बीस पॉइंट वो भी इनसे आ सकते हैं, क्योंकि लेफ्ट हैंडर जो मैं बार बार बोल रहा हूँ लेफ्ट हैंडर का जो है वो इंडिया के अंदर बहुत सारे लेफ्ट हैंडर है, तो इनके पास वो जो एक अपॉर्चुनिटी है विकेट टेकिंग की, प्लस उनको और भी दिए जाएंगे। सो क्योंकि बाकी जो ऑस्ट्रेलियन गेंदबाज है वो बहुत ज़्यादा पिटाई खा रहे हैं, तो एक दो ओवर अगर इनको मिलते हैं, एक विकेट भी अगर ले जाते हैं तो बीस पॉइंट दे जाएंगे, तो मैथ्यू शॉर्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। एक चीज़ अगर आपको मैं बताऊँ ना, मैथ्यू वेड को मैंने जो है वो लगभग तीनों मैचेस के अंदर ट्राई किया है और इन्होंने मेरे को जो डिसपॉइंट नहीं किया। लगभग लगभग इन्होंने, अगर हम बात करें देखो ये बारह पॉइंट वाला, उसके अलावा इक्यावन, फोर्टी नाइन, इन दोनों में इन्होंने अच्छा प्रॉफिट दिया है। तो Matthew show sorry Matthew Wade Matthew Wade की बात कर रहा हूँ। अब थोड़े से रिस्की लग रहे हैं मेरे को मैथ्यू वेड, थोड़े से रिस्की लग रहे हैं। कीपिंग में देखो एक आध कैच ले जाते हैं ये, एक आध कैच पकड़ लेते हैं। उसके अलावा अगर फिर देखें तो मेरे को थोड़ा बहुत अगर इस गेम के अंदर मैं बात करूं तो सेल के लिए थोड़ा बहुत सेफ लग रहे हैं, तो अगर आप ट्राई करना चाहो तो लेस ट्राई कर लेना, बट सेल के लिए बढ़िया लग रहे हैं मेरे को मैथ्यू वेड। अक्षर पटेल की अगर मैं बात करूं तो अक्षर पटेल को भी आप चाहो तो सेल के लिए ट्राई कर लेना। बैटिंग का इतना ज़्यादा मेरे को चांस नहीं लग रहा है, या बैटिंग में इतना अच्छा नहीं कर पा रहे, काफ़ी लंबे टाइम से हम देख रहे हैं। एशिया कप का जो फाइनल था, सॉरी एशिया कप का जो मैच था ना बांग्लादेश और इंडिया का, वहाँ पर भी इन्होंने बैटिंग से कुछ खास नहीं कर पाए थे ये। तो लगभग तीनों गेम के अंदर हमने जो है इनको ट्राई किया था और अट्ठाईस बीस ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं। सो अगेन मैं इन पे थोड़ा सा बोलूँगा आपको कि आप ट्राई कर लो। लास्ट टाइम भी हमको लगभग आठ रुपये दस रुपये पर शेयर इन पे प्रॉफिट हुआ था। तो अगेन मैं अक्षर पटेल पे आपके लिए दाव बोलूँगा कि आप इनको ट्राई कर सकते हो सेल के लिए। <clears throat> सूर्य कुमार यादव बाय के लिए और होल्ड के लिए बढ़िया पिक है, क्योंकि वेल मैच्योर्ड कैप्टनसी इनिंग ये खेल रहे हैं और इनिंग को बिल्ड करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनिंग को बिल्ड करते हैं और अच्छे शॉट्स भी खेल रहे हैं। तो सूर्य कुमार यादव बाय और होल्ड दोनों के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाएंगे। बेन मैकडर्मट की अगर मैं बात करूँ, अभी जैसे ये अट्ठाईस सेल में आ चुके हैं, अगर ऑफर सेक्शन में अट्ठाईस बाय के लिए मिले ना तो आप इनको भी ट्राई कर लेना, बेन मैकडर्मट को, अच्छे प्लेयर हैं। और टीम डेविड की अगर मैं बात करूँ, देखो टिम डेविड ने इनका क्या रहता है, ये बहुत ज़्यादा नीचे बैटिंग करने आते हैं और अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैटिंग करते हैं तो थोड़े से रिस्की हो जाएंगे। चेज के लिए मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आप ट्राई करना चाहो तो इनको सेल के लिए ट्राई कर लेना, उस केस में ये प्रेशर में आके आउट हो जाते हैं। सो इन पर भी थोड़ा सा लेस ही रखना। क्रिस ग्रीन की अगर बात करूँ, इनको भी सेल के लिए ट्राई कर लेना।
उसके बाद ट्रेविस हेड अगर ऑफ़र सेक्शन में सेल के लिए चालीस रुपये तक मिले तो आप इनको भी ट्राई कर लेना। और गायकवाड़ थोड़े से रिस्की हैं, थोड़े से रिस्की हैं, बट लेस अड़तीस में लेस सेल कर सकते हो, थोड़ा सा लेस रखना। तिलक वर्मा अगर ऑफ़र सेक्शन में अट्ठाईस बाय के लिए मिले, बाकी मेरे को चांस कम ही लग रहा है इनके खेलने का। और प्लेयर्स जैसे कि श्रेयस अय्यर आ चुके हैं तो उनको मौका मिल सकता है, अगर खेलते हैं तो फिर ऑफ़र में अट्ठाईस बाय के लिए मिले तो ट्राई कर लेना। रिंकू सिंह कब ट्राई बाय के लिए ट्राई करना है, जब इंडिया बैटिंग फर्स्ट करे और चेज भी करे तो भी ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, चेज में थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, तो उस केस में आप इनको ट्राई कर लेना। सत्ताईस तीस में बाय के लिए ठीक लग रहे हैं मेरे को। जैसन बेरनडॉर्फ की अगर मैं बात करूँ, ये भी सेल के लिए बढ़िया लग रहे हैं। बाकी देखो कोई अच्छे के मेरे को नहीं लग रही है, या जिन प्लेयर्स के बारे में बात नहीं की उनको आप अवॉइड भी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं हम प्रीमियम मल्टीबैगर के बारे में। तो प्रीमियम मल्टीबैगर के लिए स्पेशली अगर मैं बात करूँ तो जायसवाल को आप ट्राई कर सकते हो, मैथ्यू शॉर्ट को ट्राई कर सकते हो। दो पिक मेरे को अच्छी लग रही है। थर्ड के लिए आपको एज अ बैकअप आप ईशी किशी को ट्राई कर सकते हो, ईशान किशन को ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों ये था आज का अपना प्रेडिक्शन वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।